प्रणाम दोस्तों आज हम पंच महाभूत के उपर कुछ डिसकसन करेंगे तो इसमें हम पंच महाभूत क्या है और उनका उत्पत्ति कैसे हुआ और उनका मानव जिवन के साथ मनुस्यक्य रचना के साथ उसका कैसे संबन्ध है वो चीज के उपर हम आज समझेंगे तो पंच महाभूत क्या है पंच महाभूत जो हम बोलते हैं यह भूत सब्द जो भी भूत सब्द है यह हमारा भूतिक सब्द से आया हुआ है भूत से ही भूतिक बना है भूतिक मतलब क्या होता है फिजिकलिटी जो भी फिजिकल है उसको हम भूत बोलते हैं बुट से भोतिक बिग्यान या फिर फिजिकल सैंस आया हुआ है इसके उपर हम आज देखेंगे कि ये पंच महाबुथ कैसे मनुसे की सरीर का रचना करते हैं और इनका हमारी जीवन में क्या संबंध है तो अब हम देख रहे हैं कि पंच महाबुथ क्या है पंच महाबुथ क्या क्या चीज है पंच महाबुथ में हमारे पास आ जाता है आकस फिर वायू फिर अगनी फिर जल फिर प्रित्वी यह पंच महाबुथों के पंच नाम है और उनके यह जो चीज हैं नाद, बल, तेज, द्रव और जड़ता यह उनके गोन है तो आकास के क्या गोन है आकास का गोन है नाद नाद मतलब क्या होता है वाइब्रेशन और इसका जो हम अनुभब करते हैं अपने अंदर जो परसिब या फिर जो सेंस करते हैं अनुभब जो करते हैं वो होता है सब्द तो सब्द जब हम सुनते हैं वो आकास का एक गोन है वा डाइबरेशन के करण सब्द बनता है फिर हम वायू पे चले जाते हैं वायू जो पंच महाबूत है दुसरा पंच महाबूत वो उसका गूण है बल बल मतलब क्या होता है फोर्स मतलब हम कितने बल से किसी को आगे पीछे खींच रहे हैं या फिर कुछ भी कर रहे हैं तो यह किसी को चुछ करते हैं तो जो चमरी है वो ही चीज है जो बाँन देता है किसी को खाय को जीज को एक लेयर बना देता है बाउंडरी बना देता है तो यह उसका बाउंडरी वाला चीज़ है और यह बाउंडरी क्रेट करता है फोर्स और उसके बाद तिसरा जो हमारा महावुत आता है वह है अगनी अगनी मतलब क्या होता है उसका गुण है तेज मतलब क्या टंपरिचर पेज मतलब तेमपरिचर उसमें आप ठंडा और फिर गरम यह महिस हैं और तेज या फिर कोई भी जीब के सरीर का जो उसका टेंप्रेचर होता है बौडी का उसी के आधर पर उसको हम देख पाते हैं जैसे आप मुवीज या फिल्मों में देखे होंगे कि कोई चस्मा लगा लगता है और रात में जानवर उसको दिख रहे हैं या फिर इनसान को डून रहे हैं तो इनसान दिख रहे हैं इसी तरह का तो हम temperature या फिर तेज के करां हम कोई चीज को देख पाते हैं और उसका अगनिका सबसे बड़ा जो हमारे पास चीज है वो है सुर्ये सुर्ये उसका प्रतीक है फिर हमारे पास चोधा जो महाबुत है वो है जल जल का गौन क्या है द्रव मतलब वो आपने अंदर किसी को द्रवीभूत कर देता है डिजल्ड कर देता है और एक दार का उसका फ्लोह है जो अपने अंदर उसी फ्लों में सभी को वो अपने अंदर समट लेता है जैसे आप पानी के अंदर कुछ डालेंगे तो वो अपने अंदर उसको समालता आप नमक को डालेंगे तो वो अपने अंदर तो इसी के वज़े से अगर जल नहीं होगा तो हमारे पास स्वाद चीज जो हम महसूस करते हैं वो नहीं आएगा तो जल के करण हमें स्वाद का अनुबव होता है पांचमा महाबुत क्या हो गया प्रित्वी प्रित्वी वहलए चीज क्या करता है ये जड़ता को प्रतिके इसके गून जड़ता है स्टेशनरी मतलब ये जड़ वहलए जो चीज होता है उसी को हमें महसुस कराता है या फिर इसी का अनुभव होता है गंध डरता है इसका कून हो गया गंध उसका हमारा अनुभव हो गया गंध मतलब क्या जो भी हम स्मेल करते हैं अगर पृत्वी नहीं होता तो हमें गंध चीज हम महसुस नहीं कर पाते हैं यह होगे उनके गून और इनके अनुभव के पांच तरह के अनुभव फिर इनके अनुभव करने के लिए हमारे पास इंद्रिय होना चाहिए जो इनसान में होता है तो यह पांच इंद्रिय क्या होगे कान, चर्म, आँख, जीवा और नाख तो जैसे मैंने बताया कान क्या करता है? कान सब्द को सुनता है और चर्म क्या करता है? चर्म के करान हमें स्पर्स को महसूस करते है आँख क्या करता है? आँख हमारा देखता है तो आँख के करान हम कोई रूप को देख पाते हैं और जीवा क्या करता है जीब जो होता है वो क्या करता है कोई चीज का स्वाद ले पाता है और नाग जो होता है वो कोई चीज का गंद ले पाता है क्योंकि ये पंच इंद्रिया के कारण हम कोई चीज को अनुभब कर पाते हैं इसलिए इने को पंच ग्यान इंद्रिया भी ब हमें अनुभव से प्राप्त होता है और यह पंचेंद्रिय क्या कराता है हमें अनुभव कराने में सहायक काम करते हैं ठीक है क्योंकि अनुभव ही ज्ञान है तो यह पंचेंद्रिय हमको वो चीज को नुभब करने में और उससे नुभब करके उससे ग्यान प्रब्ब करने में हमें सहायक चीज को जैसा काम करते हैं यह और यह जो हम मुख, हाथ, पेर, गुदा, जनिंद्रिय बोले हैं यह सब क्या है यह सब कर्म इंद्रिय है कर्म इंद्रिय क्या होता है जैसे हम अभी सुने सब्द को अगर हम वो ही सब्द को अपने कर्म से उसको करना चाहते हैं जैसे हम सब्द निकालना चाहते हैं तो हम कैसे निकालेंगे मुख से हम कोई भी सब्द को निकालेंगे और अगर हम कोई चीज को स्पर्स करना चाहते हैं तो हम कैसे स्पर्स करेंगे हाथ से स्पर्स करेंगे अगर हम कोई चीज को देख लेते हैं फिर देखने के बाद हमारे अंदर क्या आता है हम अगर कोई जगा देख लिए थोड़ा दूर कुछ देख लिए तो हमारे अंदर चलने के लिए प्रवर्वर्विती आता है तो पेर हो गया हमारा करमेंद्रिय जो देखने के बाद हमारा चलने के लिए प्रिवित करता है अगर हम नहीं देख पाते हम एक ही जगज़ा पर बेठे रहते हैं इसलिए अंधा जो होता है, उसको लड़ खड़ा ना पड़ता है चलने के लिए क्यूंकि उसको पता नहीं कि वो कहां कदम रखे क्योंकि हम देख पा रहे हैं तो हम अपना कदम आराम से रख लेते हैं और जो गुदा गुदा मतलब हम जो एक्सक्रेड करते हैं जो भी चीज यह जो चीज हो गया यह हो गया हमारा मुतना और एस्क्रियेट दोनों तो यह दोनों चीज हमारा क्या कराता है यह स्वाद का चीज है कि कोई हम चीज खा लिए तो उसको हम एस्क्रियेट करते हैं गुदा से गुदा भी चीज है गुदा में दोनों मल और मुत्र दोनों आ जाते हैं तो ये जिवा का कर्मेंद्रिया है जैसे स्वाद का कर्मेंद्रिया है और नाक जो गंद में हिसूस करता है उसका कर्मेंद्रिया क्या है? जननेंद्रिया जिसको हम करते हैं जिसको हम बोलते हैं सेक्स क्योंकि हमारे अंदर स्मेल करने की एक तरह का प्रवरती है और स्मेल करने से हम लोगों को सेक्स करने का मन करता है आप देखेंगे कोई भी जननेंद्रिय के आसपास हमारे पास क्या होते हैं वहां से गंध निकलता है बहुत गंध निकलता है सरीर में यही एक चीज जहां से हमेशा गंध निकलता रहता है और वो चीज जननंद्री है और आप देखेंगे पसूं में कि जब कोई पसू जैसे आप गाय का आप देख लेंगे या फिर कुट्टों को देख लेंगे या फिर कोई भी दूसरा पसू वो लोग पहले जो मेल पसू होता है पुरुष पसू होता है वो जाके सुंगता है और फिर सुंगने के बाद सेक्स करने के लिए उसके अंदर प्रभृति जगरत होती है और जो सेक्स करता है वो ही उसका कर्मेंद्रिय हो गया गेनरल हमारे यहां पर फिमेल जो पसू होते हैं फिमेल पसू फिमेल एनिमल जो होते हैं वो क्या करते हैं वो अपने मुत्र में गेनरल टॉइलेट में तरह का गंद छोड़ देते हैं और जब उसका मेल पार्ट उसको सुंगता है तो उसको फिमेल के पास उसको फॉलो करके जाता है सेक्स करने के लिए और उसी से वो लोग फिर उनका काम सुरू होता है फिर हम देखेंगे कि पंच महावुत का उत्पत्ती कैसे हुआ तो हम एक चीज ये देख लेते हैं कि एक इनसान के सरीर में इनसान के सरीर में अकास की मात्रा 6% है भाईको मात्रा भी 6% है अगनी के मात्रा 4% है 4% है जल के मत्रा 72% है जो कि टूथाड है और टूथिव के मत्रा 12% है तो यह है इन्हीं पंच महावूतों से इनसन का सरीर बनता है और इनका मत्रा इसी प्रकार है तो हम अब पंच महावूत की उत्पत्ति देख रहे हैं तो हमारे पास क्या होता है आकास आकास हमारा कहां से आता है जैसे सबसे पहले जैसे योग विज्ञान जो है योग विज्ञान में सबसे पहले सुन्य था ऐसा बोला जाता है सुन्य मतलब क्या कुछ नहीं था एम्टिनेस इस सुनिये से फिर हमारा आकास की उत्ति होता है और हर जगा आकास चाया रहता है और ये जो आकास हो गया ये अगर आकास हो गया अब आकास चारओं तर फैल गया है फिर नादी नादे, साउंडी साउंडे कि कि इसी में सब कुछ होता है पहले फिर इस अकस से वायू की उत्पत्य होती है योग्या योग्या वायू फिर इस वायू से अगनी की उत्पत्य होती है योग्या अगनी फिर इस अगनी में से जल की उत्पत्य होती है और यह हो गया है जल और इस जल से प्रित्वी की उत्ति होती है तो पंच महावुद में सबसे पहले आता है आकास आकास से फिर वायू निकलता है और वायू से फिर अगनी निकलता है और अगनी से जल और जल से प्रित्वी निकलती है तो हमारे पास अब क्या होगे पहले आकास से निकला आकास जब निकला इसके पास क्या थगों नाद लब वाइब्रेशन अब आकास से फिर निकला हुमारा वायू अब जब आकास से बायू निकला है बायू में आकास का नाद गों भी होता है और नाद के साथ सपर्स गों भी होता है और नाद गों हमेशा रहता है इसमें फिर जैसे वायू से निकला हमारा तेज या अगनी चुंकि तेज वायू से निकला है तो वायू के गून क्या हो जाएगा नाद और स्पर्स तो वायू में थे ही और नाद और स्पर्स के अलावा उसके पास और एक गून आ जाता है जो की तेज है यानि टेंपरिचर है ये गुन आ जाता है अब फिर अगनी से फिर क्या होता है अगनी से हमारा निकलता है जल जल में क्या-क्या गुन होता है जल में होंगे हमारे पास क्या-क्या गुन नाद प्लस पर्स जो भी अगनी में गुन होंगे प्लस रस यह गुन तो पहले ही अगनी में थे और अगनी से जल निकला है इसलिए अगनी का गुन इसमें रहता ही यह और उसके साथ रस का गुन जोड़ जाता है और प्रिथ्वी जो चीज होता है प्रित्वी में ये चार गौन जो भी यहां पर बताएगे प्लस उसके साथ क्या आ जाता है गंद वाला गौन होता है तो ये गंद वाला गौन जल में नहीं होता है और रस वाला गौन इसमें नहीं होता है अगनी में और अगनी का जो गौन होता है तेज तेज वाला गौन वायू में नहीं है हे वायू में पर छुपा हुआ है और रस वाला गौन अगनी में है बट वो छुपा हुआ है और जो गंद वाला गौन जल में नहीं है पर जल में छुपा हुआ है तो सारे गौन आकास में भी छुपा हुआ है और आकास का गौन भी छुपा हुआ है और पंच महामुद का गुण आप बोल भी सकते हैं कि आकास में भी वो छुपा हुआ है तो इसी तरह वायू का जो गुण हो गया स्पर्स वो आकास में नहीं होता है बट वो छुपा हुआ रहता है अगर नहीं होता तो वो निकल दागे से वो बात है तो वो हमेशा होता है पर उसमें उसका गुण पाया नहीं जाता यह किसी तरह का चीज है वो उसमें छुपे हुए रहता है तो दिखता नहीं यह वो प्रकासित नहीं होता है आकस में आकस का सिर्फ गुण होता है नाद यह हो गिए पंच महाबूत के उत्पत्ति के बहुत सारे किस तरह उत्पत्ति हुआ और यह किस तरह काम करता है जिसमें कि आपको जैसे हम modern science में देखते हैं तो यह elements के साथ हमारे पंच महाबूत को हम के से associate करेंगे आप अगर ले लिए कोई वे एलिमंस ले ले जैसे सोना ले लिए गोल्ड तो ले लिए आप लोहा यह होगी आपका आईरन तो आप एलिमेंट्स में आप देखेंगे कि एलिमेंट्स में क्या चीज होता है एक एलेक्टरन होता है एक प्रोटन होता है और एक न्यूटरन होता है तो इन तिनों के मात्रा जैसे परसेंटेज जैसे जैसे उपर नीचे होता है या फिर बढ़ता खड़ता है उसी क यहां पर एक electrone होता है वहां पर hydrogen आ जाता है एक proton होता है तो hydrogen आ जाता है दो electron दो proton होता है और nitrogen oxygen ऐसे ही बहुत सारे elements आ जाते हैं यह हो गया elements का खेल और महापंच महाभूत का खेल तो मैं सोचता हूं कि आप कुछ समझ गए होंगे इसमें और इसका आधुनिक विज्ञान के साथ कैसा को रिलेशन है यह भी आप समझ गए होंगे थोड़ा बहुत तो मैं यहां पर यह टॉपिक को खतम करता हूं ठीक है धन्यवाद अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो आप जरूर सेयर किजिए ताकि दूसरे भी यह चीज को जान पाए धन्यवाद नमस्ते